चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे आपके Lucent सामान्य ज्ञान के बारे में, और इसमें आप सभी ने देखा होगा Lucent का एक बहुत बड़ा हिस्सा हम लोग अभी तक कवर कर चुके हैं। और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी, और आप सभी लोगों को अभी तक तो मालूम ही चल गया होगा, आप लोगों ने जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसका सिलेबस भी देखा होगा, उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर भी देखे होंगे, इन सब का मूल्यांकन भी किया होगा, और आप लोगों को एक बात समझ में आ गई होगी कि आपकी परीक्षाओं में जीके जीएस से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस आते हैं। और आप सभी लोगों के मन में ये सवाल भी रहता है कि आखिर हमें जीके जीएस को कहाँ से कवर करना चाहिए। तो आप जिससे भी पूछते होंगे वो यही कहता होगा कि Lucent पढ़ लीजिए। और अगर आप लोग स्टेट PCS सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं तो कहता हूं कि आप लोग ज़्यादा आपके पास टाइम है और आपको ज़्यादा विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग कोई भी स्पेशल बुक्स पढ़ सकते हैं, NCERT पढ़ सकते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन अगर आप वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आप देखिए कि वन लाइनर में, लाइनर में क्वेश्चंस पूछ लेता है और फिर चार ऑप्शन दे देता है आपको, तो इसके लिए आप देखिए Lucent आपके लिए काफ़ी है। Lucent से आपके क्वेश्चंस संभवतः आ जाते हैं आराम से, समझ रहे हैं आप लोग। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर, कंप्यूटर के बारे में। और आप देखिए कोई भी एग्जाम उठा के देखिए आप लोग, कंप्यूटर से आपके क्वेश्चंस आते हैं, कंप्यूटर सामान्य ज्ञान से। और आपकी जितनी भी Lucent से संबंधित क्लासें ली जा रही हैं, Lucent बुक रिव्यू के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बना रखी है ना, उसी में डली रहेंगी, वहां जाकर आप लोग क्रम से देख भी सकते हैं। और आप सभी जानते हैं कि आज का युग कंप्यूटर का युग माना जाता है। आप सोचिए कि एक समय आप लोगों को कोई काम करना होता तो, तो आप देखते थे कि एक पेन लेकर आप लोग कॉपी डायरी रखते थे अपने पास, इतनी मेहनत लगती थी। और आप देखिए हिसाब बनाना होता था आप लोगों को, बहुत लंबा टाइम खत्म होता था। आज के समय में आप देखिए कंप्यूटर का जमाना है, आपको पेन कागज की जरूरत ही नहीं है। तो आज का युग कंप्यूटर का युग है। आज जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर का समावेश है और बृहद पैमाने पर गणना करने वाले इलेक्ट्रॉनिक संयंत्र को संगणक अथवा कंप्यूटर कहते हैं। अर्थात कंप्यूटर वही युक्ति है जिसके द्वारा स्वचालित रूप से विविध प्रकार के आंकड़ों को संसाधित एवं संचयित किया जाता है। और वर्तमान स्वरूप का पहला कंप्यूटर मार्क फर्स्ट था जो दो उन्नीस सौ सैंतीस में बना था। और आप देखिए आप लोग कि अगर आप लोगों को जीमेल भेजना है तो दे, दो सेकंड चार सेकंड का काम रहता है, एक जगह से आप दूसरी जगह जानकारी पहुंचा देते हैं।
कंप्यूटर के कार्य की बात करें तो कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य चार तरह के होते हैं। आंकड़ों का संकलन या निवेशन, आंकड़ों का संचयन, आंकड़ों का संसाधन और आंकड़ों या प्राप्त जानकारी का निर्गमन या पुनर्निर्गमन। आंकड़े लिखित, मुद्रित, श्रव्य, दृश्य में रेखांकित या यांत्रिक चेष्टाओं के रूप में हो सकते हैं। फिर आपके मन में एक और आता है, आप लोग कंप्यूटर की जब बात करते हो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की भी बात होने लगती है। कंप्यूटर और उसके संलग्न सभी यंत्रों और उपकरणों को आप लोग हार्डवेयर कहते हैं। इसके अंतर्गत केंद्रीय संसाधन एकक, आंतरिक स्मृति, बाह्य स्मृति, निवेश, निर्गम निर्गम एकक आदि आते हैं। यानी कि आप देखिए कि हार्डवेयर वो होता है जिन्हें आप लोग छू सकते हैं, ठीक है। लेकिन सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के संचालन के लिए निर्मित प्रोग्रामों को सॉफ्टवेयर कहते हैं। अब आप देखिए, आप लोग किसी सॉफ्टवेयर को छू थोड़ी पाते हैं। गूगल क्रोम को आप लोग छू के दिखाइए। कंप्यूटर की भाषा की बात करें तो कंप्यूटर की भाषा को निम्न तीन वर्गों में बांटा जा सकता है: मशीनी कूट भाषा, असेंबली कूट भाषा और उच्च स्तरीय भाषाएं। पहली कंप्यूटर भाषा प्लेन कैल कैलकुएल थी। कौन थी पहली कंप्यूटर भाषा? कौन थी? प्लेन कैलकुएल थी। अब बात करते हैं मशीनी कूट भाषा की, तो इस भाषा में प्रत्येक आदेश के दो भाग होते हैं। एक तो आदेश कोड आप देखेंगे तथा स्थित कोड। इन दोनों को जीरो व वन के क्रम में सामूहित कर व्यक्त किया जाता है। और कंप्यूटर के आरंभिक दिनों में प्रोग्रामर द्वारा कंप्यूटर को आदेश देने के लिए जीरो तथा एक के विभिन्न क्रमों का ही प्रयोग किया जाता था। और यह भाषा समय ग्राही थी और जिसके कारण कारण असेंबली व उच्च स्तरीय भाषाओं का प्रयोग किया जाने लगा है। और आप देखिए, कोई भी आंकड़े आप लोग देते थे तो जीरो और वन के एक तरह से संदर्भ में देते थे, ठीक है। यही इन्हीं को समझता है आपका कंप्यूटर। और कंप्यूटर साइंस आप लोगों ने पढ़ा होगा तो इन्हें विस्तार में भी आपने पढ़ा होगा, प्रोग्राम भी आप लोगों ने बनाए होंगे। असेंबली भाषा की बात करें तो इस भाषा में याद रखने वाले लायक कोड का प्रयोग किया गया है, जिसे नेमोनिक कोड कहा जाता है। जैसे एडिशन के लिए ऐड, सब सब एक्सट्रैक्शन के लिए सब और जंप के लिए जेएमपी लिखा जा गया है। परंतु इस भाषा का प्रयोग एक निश्चित संरचना वाले कंप्यूटर तक ही सीमित था, अतः इन भाषाओं को निम्न स्तरीय भाषा कहा गया। फिर उच्च स्तरीय भाषाएं देखेंगे। उच्च स्तरीय भाषाओं के विकास का श्रेय आईबीएम कंपनी को जाता है। फॉर्ट्रॉन नामक पहली उच्च स्तरीय भाषा का विकास इसी कंपनी के द्वारा किया गया था और इसके बाद सैकड़ों उच्च स्तरीय भाषाओं का विकास हुआ। ये भाषाएं मनुष्य की बोलचाल और लेखन में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं में काफी करीब है। कुछ स्तरीय उच्च स्तरीय भाषाएं निम्न है। फॉर्ट्रॉन हो गया जैसे, फॉर्ट्रन, ये कंप्यूटर की इस भाषा का विकास आईबीएम के सौजन्य से जे डब्ल्यू बेकस ने उन्नीस सौ सत्तावन में किया था और इस भाषा का विकास गणितीय सूत्रों को आसानी से और कम समय में हल करने के लिए किया गया था। कोबोल, आप देखेंगे कि कोबोल वास्तव में कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का विकास व्यावसायिक हितों के लिए किया गया है। इस भाषा की संक्रिया के लिखे गए वाक्यों के समूह को पैराग्राफ कहते हैं और सभी पैराग्राफ मिलकर एक सेक्शन बनाते हैं और सभी सेक्शन से मिलकर डिवीजन बनता है। क्या बनता है? डिवीजन बनता है। तो इसे भी याद रखिएगा। और बेसिक भाषा भी आप लोगों ने सुना होगा। यह अंग्रेजी के शब्दों beginners all purpose symbolic in instruction code का संक्षिप्त रूपांतरण है। इस भाषा में प्रोग्राम में निहित आदेश के किसी निश्चित भाग को निष्पादित किया जा सकता है, जबकि इससे पहले की भाषाओं में पूरे प्रोग्राम को कंप्यूटर में डालना होता था और प्रोग्राम के ठीक होने पर आगे के कार्य निष्पादित होते थे। एल्गोल यह अंग्रेजी के एल्गोरिथमिक लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इसका निर्माण जटिल बीजगणितीय गणनाओं में प्रयोग किया प्रयोग हेतु बनाया गया था। पास्कल यह एल्गोल का परिवर्धित रूप है। इसमें सभी चरों को परिभाषित किया गया है और जिसके कारण यह एल्गोल एवं बेसिक से भिन्न है। फिर आप लोगों ने सुना होगा कोमाल, यह लैंग्वेज यह कॉमन एल्गोरिथम लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का प्रयोग माध्यमिक स्तर के छात्रों के लिए किया जाता है। लोगो, इस भाषा का प्रयोग छोटी उम्र के बच्चों की ग्राफिक रेखानुकृतियों की शिक्षा देने के लिए किया जाता है। प्रोलॉग, यह अंग्रेजी शब्द प्रोग्रामिंग इन लॉजिक का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का विकास उन्नीस सौ तिहत्तर में फ्रांस में किया गया था और इसका विकास कृत्रिम बुद्धि के कार्यों के लिए किया गया जो तार्किक प्रोग्रामिंग में सक्षम है। फोर्थ, इस भाषा का आविष्कार चार्ल्स मूरे ने किया था। इसका उपयोग कंप्यूटर के सभी प्रकार के कार्यों में होता है। इन सभी उच्च स्तरीय भाषाओं में एक समानता है कि लगभग सभी में अंग्रेजियों को बड़े ए अंग्रेजी के वर्णों ए बी सी डी से लेकर आदि एवं इंडो अरेबियन अंकों जीरो एक दो तीन चार डॉट डॉट आदि का प्रयोग किया जाता है। फाइल फाइलॉट और C C plus plus Lisp Unix एनो स्नोवल बॉल कुछ अन्य उच्च उच्च स्तरीय भाषाएं हैं। कंप्यूटर के विभिन्न भागों को भी देख लीजिए। सीपीयू या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का संक्षिप्त रूप है। इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहते हैं, दिमाग, ठीक है। रैम या रैंडम एक्सेस मेमोरी का संक्षिप्त रूप है। सामान्य भाषा में इसे कंप्यूटर की याददाश्त कहा जाता है। मेमोरी रैम की गणना मेगाबाइट इकाई में से होती है। रोम यह रीड ओनली मेमोरी का संक्षिप्त रूप है। यह हार्डवेयर का वह भाग है जिसमें सभी सूचनाएं स्थायी रूप से इकट्ठा रहती हैं, जो कंप्यूटर प्रोग्राम संचालित करने का निर्देश देती हैं। मदरबोर्ड यह सर्किट बोर्ड होता है जिसमें कंप्यूटर के प्रत्येक प्लग लगाए जाते हैं। सीपीयू, रैम आदि यूनिट मदरबोर्ड में ही संयोजित रहते हैं। फिर आप लोग सुनते हैं हार्ड डिस्क।
और हार्ड डिस्क इस कंप्यूटर के लिए, इसमें कंप्यूटर के लिए प्रोग्रामों को स्टोर करने का कार्य होता है। फ्लॉपी डिस्क ड्राइव या सूचनाओं को सुरक्षित रखने या सूचनाओं का एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में आदान प्रदान करने में प्रयुक्त होता है। सीडी रोम, सीडी रोम यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क छोटे से आकार में होते हुए भी बहुत बड़ी मात्रा में आंकड़ों एवं चित्रों को ध्वनियों के साथ संग्रहित करने में सक्षम होता है, तो इसे भी याद रखिएगा। कीबोर्ड भी आप लोग सुनते रहते हैं। कंप्यूटर के लेख लेखन प्रणाली के लिए उपयोग में लाया जाने वाला उपकरण कीबोर्ड कहलाता है। सामान्यतः 101 कीबोर्ड को अच्छा माना जाता है। माउस, इसकी सहायता से स्क्रीन पर कंप्यूटर के विभिन्न प्रोग्रामों को संचालित किया जाता है। मॉनिटर, इस पर कंप्यूटर में निहित जानकारियों को देखा जा सकता है। अच्छे रंगीन मॉनिटर में 256 रंग आते हैं और मॉनिटर में डॉट पिच का उपयोग होता है। डॉट पिच पर जितने कम नंबर होते हैं स्क्रीन पर उभरने वाली छवि उतनी ही साफ और गहराई के लिए गहराई के लिए होती है। साउंड कार्ड, यह जरूर जरूरी बातों और जानकारियों को सुनने के साथ साथ मल्टीमीडिया के बढ़ते प्रयोग के लिए आवश्यक है। प्रिंटर, इसकी मदद से कंप्यूटर पर अंकित आंकड़ों को कागज पर मुद्रित किया जाता है। Dot matrix, ink jet, bubble jet, laser jet, ये प्रमुख प्रिंटर के उदाहरण भी हो गए। कंप्यूटर वायरस, कंप्यूटर वायरस एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक कोड है जिसका उपयोग कंप्यूटर में समाहित सूचनाओं को समाप्त करने के लिए होता है और इसे कंप्यूटर प्रोग्राम में किसी टेलीफोन लाइन से दुर्भाव दुर्भावनावश प्रेषित किया जा सकता है। इस कोड से गलत सूचनाएं मिल सकती हैं, एकत्रित जानकारी नष्ट भी हो सकती है। यदि कोई कंप्यूटर किसी नेटवर्क से जुड़ा है तो इलेक्ट्रॉनिक रूप से जुड़े होने के कारण यह वायरस संपूर्ण नेटवर्क को प्रभावित भी कर सकता है। फ्लॉपी के फ्लॉपी के आदान प्रदान में से भी वायरस के फैलने का डर रहता है। ये महीनों सालों तक बिना पहचाने गए ही कंप्यूटर में पड़े रह सकते हैं और उसे क्षति पहुंचा सकते हैं। इनकी रोकथाम के लिए इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा व्यवस्था विकसित की गई है। कुछ कुछ मुख्य कंप्यूटर वायरस जैसे Mike Michelangelo, Dark Avenger, Killoflip, C brain, ब्लैडी, चेंज मुंगो और देस, देसी। आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोगों से इसीलिए तो कहा जाता है कि एंटीवायरस डलवाइए आप लोग। किसी ऐसी भी कोई लिंक आती है जिससे आपको लगता है कि ये वायरस आपके कंप्यूटर में एंटर कर सकता है, उस पर मत क्लिक करिए, समझ रहे हैं। नेटवर्क, नेटवर्क आपस में एक दूसरे से जुड़े कंप्यूटरों का समूह है जो एक दूसरे से संचार स्थापित करने तथा सूचनाओं संसाधनों को साझा इस्तेमाल करने में सक्षम होते हैं, जैसे प्रिंटर इत्यादि। किसी भी नेटवर्क को स्थापित करने के लिए प्रेषक, प्राप्तकर्ता, माध्यम तथा प्रोटोकॉल को की आवश्यकता होती है। विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क अर्पानेट था। कौन सा है? अर्पानेट है। प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल किसी भी नेटवर्क में विशेष नियमों और मानकों का समूह है और जिसके नियम, नियम अनुसार डेटा स्थानांतरण तथा आपस में एक दूसरे कंप्यूटर को जोड़ा जाता है। नोड, किसी नेटवर्क में नोड एक कनेक्शन पॉइंट है जहां डेटा ट्रांसमिशन का अंत होता है या वहां से पुनः डेटा का वितरण होता है। फिर आप लोगों ने सुना होगा सर्वर, क्या सर्वर, ये आप देखेंगे तो सर्वर मुख्य कंप्यूटर है जो नेटवर्क से दूसरे कंप्यूटरों को रिसोर्सेज प्रदान करता है। यह नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण तथा शक्तिशाली कंप्यूटर है। सर्वर एक सेंट्रल कंप्यूटर है जो बहुत सारे पीसी, वर्क स्टेशंस और अन्य कंप्यूटरों के लिए डाटा और प्रोग्रामों के संग्रह को होल्ड करता है। टर्मिनल, टर्मिनल क्या होता है? यह मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर के संसाधनों का साझा इस्तेमाल के लिए उपयोग होता है। डम्ब टर्मिनल, यह नगन इंटेलिजेंस वाला कंप्यूटर है। फिर आपके नेटवर्क के लिए आवश्यक उपकरण, नेटवर्क, नेटवर्क स्थापित के लिए स्थापित करने के लिए मुख्य उपकरण निम्न है: repeaters, hub, switch, routers, gateway. ठीक है, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। नेटवर्क के प्रकार देख लीजिए। Local area network, local area network जैसे आप लोग लैन भी कहते हैं या स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क भी कहते हैं इसे। यह एक कंप्यूटर नेटवर्क है जिसके अंदर छोटे भौगोलिक क्षेत्र जैसे घर, ऑफिस, भवनों का एक छोटा समूह या हवाई अड्डे आदि में कंप्यूटर नेटवर्क है। वर्तमान में लैन ईथरनेट तकनीक पर आधारित है। इस नेटवर्क का आकार छोटा लेकिन डेटा संचारण की तीव्र की गति तीव्र होती है इसमें। फिर आप देखेंगे वाइड एरिया नेटवर्क और इसे वैन भी कहते हैं, व्यापक क्षेत्र नेटवर्क। इस नेटवर्क में कंप्यूटर आपस में लीज लाइन या स्विच्ड सर्किट के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं और यह नेटवर्क व्यापक भौगोलिक क्षेत्र क्षेत्र देश महादेश में फैला नेटवर्क का जाल है। इंटरनेट इसका अच्छा उदाहरण है। भारत में सीएमसी द्वारा विकसित इंडोनेट वैन का उदाहरण है और बैंकों द्वारा प्रदत्त एटीएम सुविधा वाइड एरिया नेटवर्क का ही उदाहरण है। फिर आप लोगों ने सुना होगा मेट्रोपॉलिटन एरिया, इसे मैन भी कहते हैं। मैन दो या दो से अधिक लोकल एरिया नेटवर्क को जोड़ता है। यह शहरों की सीमाओं के भीतर स्थित कंप्यूटरों का नेटवर्क है। राउटर, स्विच, हब्स मिलकर एक मैन का निर्माण करते हैं। फिर आप लोगों ने सुना होगा कैंपस एरिया नेटवर्क, इसे कैन भी कहते हैं। कैन सीमित भौगोलिक क्षेत्र में लैन के जुड़ने से निर्मित कंप्यूटर नेटवर्क है। इसमें उपयोग होने वाले नेटवर्क ने, नेटवर्किंग इक्विपमेंट जैसे राउटर, स्विच, ऑप्टिकल फाइबर इत्यादि कैंपस ऑन ऑनर के द्वारा ऑन्ड होते हैं। फिर आप देखेंगे नेटवर्क टोपोलॉजी। नेटवर्क टोपोलॉजी विभिन्न नोड्स या टर्मिनल को आपस में जोड़ने का तरीका है या विभिन्न नोड्स के बीच भौतिक संरचना को दर्शाता है। नेटवर्क टोपोलॉजी की प्रकार अगर आप देखना है तो मैश नेटवर्क, यह नेटवर्क उच्च ट्रैफिक स्थिति में मार्ग को ध्यान में रखकर उपयोग किया जाता है। इसमें किसी भी स्रोत से कई मार्गों से संदेश भेजा जा सकता है। और पूर्णतः इंटरकनेक्टेड मैश नेटवर्क खर्चीला है क्योंकि इसमें ज़्यादा केबल तथा हर नोड में इंटेलिजेंस की आवश्यकता होती है और इस नेटवर्क में उच्च सुरक्षा अनुप्रयोगों में डाटा प्रेषित किया जाता है। स्टार नेटवर्क, इस नेटवर्क में एक केंद्रीय नोड सेंट्रल होता है जो इंटेलिजेंस युक्त होता है और बाकी नोड्स इससे जुड़े रहते हैं। इस केंद्रीय नोड को हब कहते हैं। कोई एक केबल में कोई कठिनाई आने पर एक ही नोड विफल होता है और परंतु यह हब में कोई कठिनाई आती है तो सारा नेटवर्क विफल हो जाता है। फिर आप देखेंगे रिंग नेटवर्क, इस नेटवर्क में हमें नेटवर्क में हम सभी नोड्स में समान रूप से इंटे, इंटेलिजेंस होता है। डेटा का प्रवाह हमेशा एक ही दिशा में होता है, परंतु किसी भी एक केबल या नोड में कठिनाई आने पर दूसरी दिशा से संचार संभव है। बस नेटवर्क, इस नेटवर्क में सभी नोड्स एक ही केबल में जुड़े हो रहते हैं। कोई भी नोड किसी दूसरे नोड को डेटा प्रेषित करता करना चाहता है तो उसे देखना होता है कि बस में कोई डेटा प्रवाह प्रवाहित तो नहीं हो रहा है। बस खाली रहने पर नोड डेटा प्रेषित कर सकता है। डेटा प्राप्त करने के लिए हर नोड के पास इतनी इंटेलिजेंस होनी चाहिए कि वह बस से अपने पता ज्ञात कर डेटा प्राप्त कर सके। इसमें कम केबल की आवश्यकता होती है और कोई नया नोड जोड़ना आसान होता है इसमें, परंतु प्रमुख ट्रांसमिशन लाइन में कठिनाई आने पर सारा नेटवर्क विफल हो जाता है। फिर आप लोगों ने सुना होगा मॉड्यूलेशन। यह किसी जानकारी को लंबी दूरी तक सिग्नल सिग्नल के रूप में भेजे भेजने के लिए उपयोग होता है। मॉड्यूलेशन डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में रूप में बदलने की प्रक्रिया है। यह मॉडम के द्वारा संभव होता है। मॉडम एक विद्युत यंत्र है जो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदल कर भेजता है तथा एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदल कर प्राप्त करता है। मॉड्यूलेशन तीन प्रकार के होते हैं। आयाम मॉड्यूलेशन, इस प्रक्रिया में वाहक सिग्नल का आयाम सूचना युक्त डिजिटल सिग्नल के अनुरूप बदला जाता है। आवृत्ति मॉड्यूलेशन, इस प्रक्रिया में वाहक सिग्नल की आवृत्ति को सूचना युक्त डिजिटल सिग्नल के अनुरूप बदला जाता है। चरण मॉड्यूलेशन, इस प्रक्रिया में वाहक सिग्नल के फे, के फेज को डिजिटल सिग्नल के अनुरूप बदला जाता है। डेटा ट्रांसमिशन सेवा, डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान भेजने के लिए जिस सेवा का उपयोग होता है उसे डेटा ट्रांसमिशन सेवा कहते हैं। इस सेवा को देने वाले को डेटा ट्रांसमिशन सेवा प्रदाता कहते हैं। जैसे बीएसएनएल विदेशी विदेश संचार निगम लिमिटेड, बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड, एमटीएनएल महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड। ठीक है। डेटा ट्रांसमिशन सेवा निम्नलिखित हैं। Dial up line, dial up line, dial up line telephone connection से संबंधित है जो एक सिस्टम में बहुत सारे लाइनों तथा यूजरों से जुड़ा है। इसका उपयोग टेलीफोन की तरह नंबर डायल कर संचार स्थापित करने में किया जाता है। इसे कभी-कभी स्विच लाइन भी कहा जाता है। यह पहले से विद्यमान टेलीफोन सेवा का उपयोग करता है। ब्रॉडबैंड तकनीक भी डायल अप कनेक्शन के द्वारा ही उपयोग होता है।
डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, यह एक हाई स्पीड इंटरनेट सेवा है जो केबल के माध्यम से ऑनलाइन सुविधा प्रदान करती है। यह डायल अप सेवा की तरह ही कॉपर टेलीफोन लाइन का उपयोग करता है, परंतु यह डायल अप सेवा से काफ़ी तेज स्पीड प्रदान करता है। और डीएसएल सेवा के लिए डीएसएल मॉडेम की आवश्यकता होती है जो टेलीफोन लाइन तथा कंप्यूटर को जोड़ता है। फिर आप लोगों ने एक सुना होगा लीज्ड लाइन। लीज्ड लाइन का लाइन आवाज़ और डेटा दूरसंचार सेवाओं के लिए दो स्थानों को जोड़ती है। यह एक सिर्फ समर्पित लाइन है नहीं है, बल्कि यह वास्तव में दो बिंदु के बीच आरक्षित सर्किट है और यह कम या ज़्यादा दोनों दोनों दूरी में संभव है। इसे समर्पित लाइन भी कहते हैं। इसका सबसे अधिक उपयोग उद्योगों द्वारा अपनी शाखा कार्यालयों को जोड़ने के लिए किया जाता है, क्योंकि यह नेटवर्क ट्रैफिक के लिए बैंडविड्थ की गारंटी देता है। फिर आप देखेंगे एकीकृत सेवा डिजिटल नेटवर्क। एकीकृत एकीकृत सेवा digital network circuit switch telephone network के माध्यम से आवाज़, डेटा और छवि का स्थानांतरण है। इस सेवा के अंतर्गत आवाज़, डेटा या छवि डिजिटल रूप में भेजा जाता है तथा शोर से बिल्कुल मुक्त रहता है। इस लाइन में कई उपकरणों को संलग्न किया जा सकता है और जरूरत के अनुरूप इस्तेमाल किया जा सकता है। अर्थात I S D N line लोगों की पूरी संचार व्यवस्था की देखभाल कर सकता है और इस सेवा में मॉडम की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि डेटा का आदान प्रदान डिजिटल रूप में होता है। फिर आप देखेंगे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, यह एक हार्डवेयर डिवाइस डिवाइस है जो कंप्यूटर को नेटवर्क में संचार स्थापित करने में सक्षम बनाता है। नेटवर्क के अंदर कंप्यूटर एक निश्चित प्रोटोकॉल के तहत डेटा पैकेट का आपस में आदान प्रदान करता है। फिर आप लोगों ने वायरलेस तकनीक के बारे में भी पढ़ा होगा। वायरलेस तकनीक जैसा कि नाम से ही ज्ञात हो रहा है कि बिना तारों की तकनीक, अर्थात इसके द्वारा डेटा का परिवहन बिना तारों का या केबल के होता है। इस तकनीक के प्रयोग से केबल के खर्च भी बचत है होती है। इस तकनीक में केबल के स्थान पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड तरंगों आदि के द्वारा डेटा का परिवहन होता है। वायरलेस तकनीक के अनुप्रयोग निम्नलिखित हैं: television, remote control, cellular phone, wifi आदि। ठीक है, ये अनुप्रयोग होगा इसके। एक आप लोगों ने सुना होगा वाई मैक्स, ये क्या होता है? वाई मैक्स, तो इसमें आप देखेंगे कि वाई मैक्स यानी कि world wide interoperability for microwave access, यह एक डिजिटल वायरलेस संचार प्रणाली है। यह तकनीक बिना केबल के 75 एमबी प्रति सेकंड ब्रॉडबैंड स्पीड प्रदान करता है। फिर आप लोगों ने वायरलेस लोकल लूप भी सुना होगा। यह एक वायरलेस संचार प्रणाली है जिसमें उपभोक्ता नेटवर्क से रेडियो आवृत्ति के प्रयोग से जुड़ते हैं। यह बेहतर आवाज़ तथा उच्च गति डेटा क्षमता प्रदान करता है और जिस स्थान पर लैंडलाइन टेलीफोन कनेक्शन का प्रावधान संभव नहीं है वहाँ वायरलेस लोकल लूप तकनीक पर प्रभावी सेवा है और यह सी डी एम ए पर आधारित है। आजकल यह नेटवर्क के लिए लोकप्रिय साधन है।
इंटरनेट, भारत में इंटरनेट सेवा का आरंभ 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में विदेश संचार निगम लिमिटेड द्वारा आरंभ किया गया था। और भारत में लोकप्रिय इंटरनेट से, सेवा प्रदाता B S B S N L यानी कि विदेश संचार निगम limited B S N L, Bharat Sanchar Nigam limited. आजकल बी एस एन एल की क्या हालत है आप सभी सोचिए। एम टी एल महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड, मंत्रा ऑनलाइन तथा सत्यम ऑनलाइन इत्यादि हैं। इन कंपनियों का भारत के अनेक शहरों में D N S domain name system server है और डी एन एस सर्वर एक कंप्यूटर है जो दूसरे कंप्यूटर के डोमेन नाम को I P internet protocol address में अनुवाद करता है। और वर्तमान समय में बी एस एन एल द्वारा दो माध्यमों में इंटरनेट की सेवा उपलब्ध कराई जा रही है। एक तो P S T N public switched telephone network और दूसरी है I S D N integrated service digital network. Internet के इंटरनेट के आवश्यक घटक अगर आप देखें तो इंटरनेट का प्रयोग उपयोग करने के लिए निम्न उपकरण होना चाहिए। पर्सनल कंप्यूटर, मॉडेम, संचार माध्यम, इंटरनेट सॉफ्टवेयर या web browser, internet service provider होना चाहिए। मॉडेम, मॉडेम क्या होता है ये अगर आप लोग कंप्यूटर चलाते होंगे तो जरूर आपको मालूम होगा। जब इंटरनेट को टेलीफोन लाइन के माध्यम से कनेक्ट करते हैं तो मॉडेम की आवश्यकता होती है, या कंप्यूटर में चल रहे इंटरनेट ब्राउजर और इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के बीच आवश्यक लिंक है। टेलीफोन लाइन पर एनालॉग सिग्नल भेजा जा सकता है जबकि कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल देता है, और अतः इन दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए मॉडेम की आवश्यकता होती है जो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में तथा एनालॉग को डिजिटल सिग्नल में रूपांतरित करता है। यह मॉड्यूलेटर डेमो डीमॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप है। मॉडेम मॉडेम के दोनों ओर कंप्यूटर और टेलीफोन लाइन जुड़ा होना आवश्यक है। मॉडेम के स्पीड को आई को बीपीएस बाइट पर सेकंड में मापते हैं। उपलब्ध स्पीड आप देखेंगे 9600 बीपीएस और 28800 बीपीएस, 33600 बीपीएस है। इंटरनेट से जुड़ने की स्पीड टेलीफोन सर्विस पर निर्भर करती है और आजकल टेलीफोन सेवा को आईएसडीएन उपयोग करता है और 128 केबी पर सेकंड या इससे उच्च गति पर मॉडेम को इंटरनेट से जोड़ने में सक्षम होता है। और अतः मॉडेम ऐसी डिवाइस है जो डेटा को पल्स में परिवर्तित करता है तथा उन्हें टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करता है। फिर आप लोगों ने इंटरनेट सॉफ्ट सॉफ्टवेयर या वेब ब्राउजर। वेब एक विशाल पुस्तक की तरह है, वह वेब ब्राउजर एक सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ता है। कुछ प्रमुख वेब ब्राउजर आप देखें Netscape Navigator, Microsoft Internet Explorer, Mozilla Firefox, N C S A Mosaic, Opera, Safari, Chrome. In software का उपयोग कर हम लोग इंटरनेट से जुड़ने में सक्षम होते हैं तथा वेब से अपनी पसंद, पसंद की जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। वेब ब्राउजर का उपयोग कर हम लोग किसी विशेष पेज या लोकेशन पर उसके पता पता टाइप कर सकते हैं और इस पता को यूआरएल यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर कहते हैं। यूआरएल में प्रयुक्त हो रहे टूल्स और इंटरनेट पता जहां जानकारी मिल सकती है दोनों रहता है, जैसे यूएल और यहाँ आप देख सकते हैं।
Manipal ground dot com, tools H T T P और इंटरनेट पता W W W Manipal group group dot com, ठीक है, इंटरनेट ही पता हो गया, ये टूल्स हो गया। वेब ब्राउजर के प्रयोग से वेबसाइट ब्राउज करना। सर्वप्रथम वेब ब्राउजर खोलते हैं, यह हम लोग इंटरनेट एक्सप्लोरर प्रयोग करते हैं। स्टार्ट, फिर प्रोग्राम, फिर आप देखेंगे इंटरनेट एक्सप्लोरर सेलेक्ट करते हैं। जब वेब ब्राउजर खुल जाता है तो हम स्वतः होम पेज से शुरू करते हैं। अधिकांश website main page home page होता है जो सेव ब्राउज सेव शेष वेबसाइट पेजों के डोरवे का काम करता है और होम पेज पर ही हम अपनी इच्छा अनुसार चुन सकते हैं या खाली रख सकते हैं। हम लोग जिस वेबसाइट का निरीक्षण करना करना होता है उसका यूआरएल टाइप कर उसे खोल सकते हैं। फलस्वरूप हम उस साइट पर उपलब्ध सारी सेवाएं उपलब्ध हो जाती हैं। स्पेस से पीछे पेज पर जाने के लिए बैक बटन और आगे पेज पर जाने के लिए आपको फॉरवर्ड बटन पर क्लिक करना होता है, परंतु ये बटन जिन पेजों को हम खोल चुके हैं उनके बीच ही काम करता है। टूलबार के होम बटन पर क्लिक कर हम किसी भी वक्त होम पेज पर जा सकते हैं या फिर दूसरा यूआरएल टाइप करके दूसरे वेब पेज वेब पेज को खोल सकते हैं। वेबसाइट वेब पेजों, चित्रों, ध्वनि, एनिमेशन आदि का समूह है तथा किसी भी वेबसाइट का नाम डब्ल्यू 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 से आरंभ होता है और जिस साइट का हम प्रयोग करते हैं उसकी यूआरएल को बुक मार्क कर लेते हैं। ठीक है, इंटरनेट संक्षिप्त इंटरनेट से संबंधित कुछ शब्दावलियां हैं जैसे यूआरएल, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, या इंटरनेट पर किसी भी संसाधन का पता देने के लिए स्टैंडर्ड तरीका है, या इंटरनेट पर उपलब्ध सूचनाओं का पता बताता है तथा उस सूच, उस सूचना के प्रोटोकॉल और डोमेन नाम को भी दर्शाता है। जैसे आप एच टी टी पी, फिर आप देखिए कि इस तरह से स्लैश और W W W dot Yahoo dot com में H T T P hyper text transfer protocol हो गया। इसका फुल फॉर्म भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है, जिसका उपयोग कर वर्ल्ड वाइड वेब पर याहू डॉट कॉम नामक वेबसाइट पर जा सकते हैं। और भारत भारतीय जनता पार्टी भारत की पहली राजनीतिक पार्टी है जिसने इंटरनेट पर अपना वेबसाइट बनाया है। भारत में सिक्किम राज्य ने सर्वप्रथम इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई है। तो बीजेपी आप देख रहे हैं कि नई तकनीक से अपना चुनावी प्रचार प्रसार करती है। TCP IP transmission control protocol या इंटरनेट प्रोटोकॉल, यह नियमों का एक समूह है जो इंटरनेट कैसे कार्य करता है यह निर्णय करता है। यह दो कंप्यूटर के बीच सूचना स्थानांतरण और संचार को संभव करता है। अपलोड या स्थानीय कंप्यूटर से दूसरे दूर स्थित कंप्यूटर पर डेटा स्थानांतरण की प्रक्रिया अपलोड कहलाती है। जब हम अपने कंप्यूटर से इंटरनेट पर दूसरे कंप्यूटर को उपयोग करने के लिए फाइल की प्रतिलिपि डालते हैं तो उस फाइल को अपलोड कह कर रहे होते हैं। फिर आप लोगों ने डाउनलोड भी सुना होगा, ये तो काफ़ी सुना होगा। एक दूसरे स्थित कंप्यूटर या सर्वर से एक स्थानीय कंप्यूटर के लिए डेटा हस्तांतरण की प्रक्रिया, अर्थात जब हम अपने कंप्यूटर में इंटरनेट के प्रयोग से दूसरे कंप्यूटर या सर्वर से फाइल की प्रतिलिपि डाल रहे होते हैं तो उसे डाउनलोड कह देते हैं। गेटवे क्या होता है? तो यह संचार तन, संचार यंत्र या प्रोग्राम है जो दो भिन्न भिन्न प्रोटोकॉल वाले नेटवर्क के बीच डेटा संप्रेषित करता है। आईपी एड्रेस आईपी एड्रेस बत्तीस बिट न्यूमेरिक फॉर्मेट चार संख्याओं का एक समूह है जो डॉट से अलग किया जाता है, जिसका एक भाग नेटवर्क का पता और दूसरा भाग नोड प, नोड पता है। नेटवर्क में जुड़े प्रत्येक नोड को आईपी एड्रेस खास तथा अलग अलग होता है। उदाहरण के लिए आईपी एड्रेस दो सौ दो डॉट चौवन डॉट पंद्रह डॉट एक सौ अठारह में दो सौ दो डॉट चौवन नेटवर्क एड्रेस हो गया और पंद्रह एक डॉट एक सौ अठहत्तर नोड एड्रेस हो गया। फिर आप लोगों ने एक, एक एच टी टी पी सुना होगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है कई एग्जाम में। यह इंटरनेट पर प्रयुक्त एप्लीकेशन स्तर का प्रोटोकॉल है जो वेब पेज के प्रसारण का निर्धारण करता है। स्पैम, इंटरनेट पर लोगों को संदेश या विज्ञापन बार बार भेजना भेजना जिसका उन्होंने अनुरोध नहीं किया है, अर्थात अवांछित संदेश या विज्ञापन लोगों के ईमेल बॉक्स में भेज, भेजना स्पैम कहलाता है। यह अनसॉलिसिटेड तथा जंक ईमेल होता है। तो इन्हें भी याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है आपसे। फिर आप डोमेन नाम, एक विशेष नाम जो इंटरनेट साइट की पहचान बताता है। किसी इंटरनेट वेबसाइट का यूआरएल के अंत में डॉट के बाद के नाम को डोमेन नाम कहते हैं। जैसे आप देखिए इसमें एच टी टी पी, फिर W W W Yahoo dot com, इसमें डॉट कॉम आपका डोमेन नाम है, ठीक है, या किसी संस्था या देश को इंगित करता है। फ्लैश या छोटे छोटे एप्लीकेशन प्रोग्राम है जो वेब पेज पर चलते हैं तथा सुनिश्चित करते हैं कि फॉर्म ठीक से पूरा हो गया है या एनीमे एवं एनिमेशन प्रदान करते हैं, फ्लैश कहलाते हैं। सर्फिंग, इंटरनेट के द्वारा अपने पसंद तथा आवश्यकता के अनुरूप साइट को ढूंढना तथा एक्सप्लोरर करना सर्फिंग कह है। इसके द्वारा इंटरनेट से आवश्यकता अनुसार लगभग हर सूचना प्राप्त कर सकते हैं। पासवर्ड, यह एक गोपनीय कोड है जो कुछ प्रोग्रामों या दूसरे ईमेल में प्रविष्टि प्रतिबंधित करता है। इसके प्रयोग से हम कुछ प्रोग्राम, डाटा या ईमेल की को सुरक्षा प्रदान करते हैं। या अल्फा न्यूमेरिक या चिन्हों, अंकों एवं शब्दों का संयोजन हो सकता है। हैकर, हैकर में आप देखें तो व्यक्ति जो अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए अन्य व्यक्तियों के कंप्यूटर और कंप्यूटर नेटवर्क से जानकारी गैरकानूनी तरीके से हानि पहुंचाने के लिए प्राप्त करता है, हैकर कहलाता है। फिर आप देखेंगे पीसिंग, पीसिंग स्कैम, संवेदनशील या गोपनीय व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त करने के लिए किए गए प्रयास को पीसिंग स्कैम कहते हैं। जैसे किसी व्यक्ति विशेष के बैंक खाते संख्या, पासवर्ड या क्रेडिट कार्ड विवरण इत्यादि। इसके लिए स्कैमर ईमेल, फैक्स या किसी कंपनी की आधिकारिक वेबसाइट के समान अवैध वेबसाइट का सहारा लेता है। और आजकल आप लोग भी सावधान रहा करिएगा, बहुत इस तरह के आप देखिए फर्जीवाड़े हो रहे हैं। Search engine, search engine world wide web पर इंफॉर्मेशन की खोज करने के लिए विशेषीकृत प्रोग्राम है जो एस पी स्पेसिफाइड कीवर्ड के अनुसार डॉक्यूमेंट को सर्च करता है। कुछ सर्च इंजन के उदाहरण गूगल हो गया, बिंग हो गया, याहू हो गया। एक बात और आपको बता देते हैं, कभी भी आपसे अगर कोई ओटीपी मांगता है किसी भी तरह का तो मत दिया करिएगा। अगर वो बैंक की बोल रहा है कि हम बैंक से बोल रहे हैं, आपका एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड, कोई भी आप सोचिए, या क्रेडिट कार्ड बंद हो चुका है, इस तरह का ओटीपी आएगा, ऐसा आएगा वैसा आएगा, कभी मत फंसिए आप लोग। अगर आप लालच में फंसेंगे जरूर फंस जाएंगे। और आप देखिए डेली आपके नंबर पर भी दो करोड़ पचास लाख पच्चीस लाख इस तरह के कॉल आते रहते हैं। आपके पर ही नहीं, मेरे पर भी आते रहते हैं। सो के उठो ना आप और आप पर चालू नंबर पर कॉल आना चालू हो जाते हैं। तो आपको बच के रहना होगा आज के समय में। H T M L hyper text markup language, यह एक ऐसा कंप्यूटर भाषा है जिसका उपयोग वर्ल्ड वाइड वेब के वेब पृष्ठों के निर्माण में होता है। एच टी एम एल के टेबल टैग में दो विशेषताएं होती हैं। सेल स्पेसिंग, सेल स्पेसिंग दो संगत सेलों के बीच की दूरी पिक्सल में बताता है। Cell padding, cell padding cell की कंटेंट तथा सेल बॉर्डर के बीच पिक्सल स्पेस को बताता है। F T P file transfer protocol, यह इंटरनेट पर जुड़े दो कंप्यूटर के बीच फाइल स्थानांतरण की सुविधा है। वेब ब्राउजर का उपयोग कर हम फाइल डाउनलोड तो कर सकते हैं पर अपलोड नहीं कर सकते हैं। एफ टी पी हमें वेबसाइट पर फाइल अपलोड करने में सहायता करता है। I C M P internet control message protocol, यह इंटरनेट प्रोटोकॉल सूट का एक मुख्य प्रोटोकॉल है। यह नेटवर्क उपकरणों तथा रोटर के द्वारा उपयोग किया जाता है, जैसे त्रुटि संदेश भेजना। वेब सर्वर, किसी भी वेबसाइट को पूरी दुनिया में कहीं भी किसी भी समय उपलब्ध होने के लिए इसे किसी कंप्यूटर पर संग्रहित होने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार के कंप्यूटर को वेब सर्वर कहते हैं। इसे दो भागों में बांटा जा सकता है, एक कंप्यूटर जिस पर वेब, वेब सर्वर बनाया जाता है, दूसरा सॉफ्टवेयर जो ऐसे कंप्यूटर, कंप्यूटर पर चलता है और वेब पेज को इंटरनेट के माध्यम से दूसरे कंप्यूटर पर भेजता है। फिर आप लोगों ने बुक मार्क भी सुना होगा। बुक मार्क किसी भी वेब, वेब पेज का संग्रहित लिंक है जो संग्रहित लिंकों के साथ जुड़ता है। और यदि किसी वेबसाइट को हम बार-बार देखना चाहते हैं तो हम उस वेबसाइट के लिंक को बुक मार्क कर लेते हैं। और आप लोगों ने कई देख, बार देखा होगा, कोई आपके लिए, मुझे लगता है कि आज के समय में आप लोग करंट अफेयर्स के लिए दृष्टि ias पढ़ते होंगे या ध्येय ias पढ़ते होंगे या और भी तरह तरह की आप लोग की जो वेबसाइट है उन्हें पढ़ते होंगे, तो उनका बुक मार्क कर लेते होंगे आप लोग। जब भी आप लोगों को खोलने होती तो डायरेक्ट आप लोग पहुंच जाते होंगे एक क्लिक पर, ठीक है, आपको सर्च करने की भी जरूरत नहीं पड़ती होगी। उसी की बात की जा रही है। कंप्यूटर से, कंप्यूटर से संबंधित कुछ तथ्य हैं। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पितामह कहते हैं। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया है। कंप्यूटर का पिता किसे कहते हैं? चार्ल्स बेबेज को। वॉन न्यूमैन का कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान रहा है। आधुनिक आधुनिक कंप्यूटर की खोज सन 1946 में हुई। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960 में हुई। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका है। इसके बाद आप देखेंगे जापान, जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस का स्थान आता है। भारत इस सूची में 19वें स्थान पर है।
कंप्यूटर के एक भाग से दूसरे भाग में सिग्नल भेजने वाले इलेक्ट्रॉनिक पथ को बस कहते हैं। दो दिसंबर को आप लोग कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाते हैं। कब? दो दिसंबर को। भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा सन उन्नीस सौ नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। फिर आप देखेंगे भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ है, जिसका निर्माण इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने किया था। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर नई दिल्ली है। भारत में प्रथम प्रदूषण रहित कंप्यूटरीकृत पेट्रोल पंप मुंबई में। निजी क्षेत्र के अंतर्गत स्थापित होने वाला भारत का प्रथम कंप्यूटर विश्वविद्यालय राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय। भारत का सिलिकॉन घाटी बेंगलुरु को कहा जाता है। कंप्यूटर तीन कंप्यूटर तीन प्रकार के होते हैं, digital, analogue, hybrid. Integrated circuit chip का विकास जे एस किल्बी ने किया। चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत होती है। टिम बर्नर्स-ली ये W W W world wide web के आविष्कारक हैं। असेंबली असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करता है। एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है और एक बाइट आठ द्विआधारी अंकों का बना होता है। तेहने टू चीन विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट है। बाइनरी इकाई के आरंभिक और अंतिम अक्षर से बने संक्षिप्त शब्द जीरो एक को बिट कहा जाता है। वह कंप्यूटर जो आकलन के सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है एनालॉग कंप्यूटर कहलाता है। एनालॉग व डिजिटल के संयुक्त रूप संयुक्त स्वरूप को हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं। सामान्य कंप्यूटर की अपेक्षा दस गुना तेज कार्य करने वाले बड़े कंप्यूटर को सुपर कंप्यूटर कहते हैं। एक सुपर कंप्यूटर में करीब चालीस हजार माइक्रो कंप्यूटर जितनी परिकलन क्षमता होती है। इसकी गति को मेगाफ्लॉप से मापा जाता है। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर के क्रे के वन एस था, जो उन्नीस सौ उन्यासी में बनकर तैयार हुआ। इसे अमेरिका की क्रे रिसर्च कंपनी ने बनाया था। बत्तीस कंप्यूटरों के बराबर कार्य सकने कर सकने वाला डीप ब्लू कंप्यूटर एक सेकंड में शतरंज की बीस करोड़ चाल सोच सकता है। इसी सुपर कंप्यूटर ने विश्व चैंपियन गैरी कास्पारोव को पराजित किया था। विश्व के प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर का नाम एनियक है। विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क का नाम इंटरनेट है। Yahoo, Google, M S N internet search engine है। इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय समाचार पत्र द हिंदू व प्रथम भारतीय पत्रिका इंडिया इंडिया टुडे है। यूजनेट तमाम विश्वविद्यालयों को एक साथ जोड़ने की प्रणाली है। इंटरनेट सूचना की खोज करने में आर्क सबसे ज़्यादा मदद करता है। आर्क का विकास मैक गिल यूनिवर्सिटी ने किया। जब किसी नेटवर्क का इंटरनेट धारक अन्य नेटवर्क के साथ जुड़ता है तो उसे गेटवे कहते हैं। और एक बात और आपको बता दूं, एक कंप्यूटर से संबंधित एक पूरी आप लोगों की विस्तार से कंप्यूटर कंप्यूटर को उस क्लासों में पढ़ा हुआ है। तो कंप्यूटर क्लासेस के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी होगी, उसमें जाकर आप लोग और विस्तार से पढ़ सकते हैं। मुझे लगता है कि उसमें आप लोगों को काफ़ी, उससे एक फाइनल बात आप लोग जान लीजिए कि उससे बाहर आपका कोई क्वेश्चंस नहीं जाएगा, इतना मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ। ठीक है, तो उसे जाकर आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि बहुत छोटा सा ये, ज़्यादा इसमें आंकड़े भी नहीं है।
कंप्यूटर बोर्ड में कुल आठ संयोजक होते हैं। एक किलो बाइट दस सौ चौबीस बाइट के तुल्य होता है। एक एम बी यानी कि मेगाबाइट दस सौ चौबीस के बी के बराबर होता है। एक जी बी गीगाबाइट यानी कि दस सौ चौबीस मेगा एम बी के बराबर होता है। पर्सनल कंप्यूटर पर सर्वप्रथम पुस्तक टेड नेल्सन ने लिखा। कंप्यूटर पर लिखी पुस्तक सोल ऑफ न्यू मशीन लेखक टेसी केडर को पुलिस पुलित्जर पुरस्कार दिया गया। कंप्यूटर की प्रथम पत्रिका कंप्यूटर एंड ऑटोमेशन है। प्रथम घरेलू कंप्यूटर कमोडोर वीआईसी बीस है। वैज्ञानिकों के अनुसार भारतीय भाषा संस्कृत कंप्यूटरीकृत करने के लिए सबसे आसान है। विश्व का प्रथम डिजिटल कंप्यूटर एनिएक था। फोर्ट्रान प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है। कोबोल भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास जे एस किल्बी ने किया था। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर सिलिकॉन की परत होती है। भारत में सर्वप्रथम नेशनल एरोनॉटिक्स लेबोरेटरीज बेंगलुरु ने फेलोसावर नामक सुपर कंप्यूटर विकसित करने में सफलता पाई थी। कंप्यूटर पर परमाणु परीक्षणों को सब क्रिटिकल परीक्षण कहा जाता है। कंप्यूटर से संबंधित कुछ आपके ये शब्द हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। A L U arithmetic logic unit, ALGOL algorithm language, B C D binary coded decimal code, C P U central processing unit, C A D computer aided design, C dot centre for development of telematics, class computer literacy and studies in school, Kamal Kamal common algorithm language, disk D O S disk operating system, D T S desktop system, D T P desktop publishing, ENIAC electronic numerical integrator and computer, fax far far away, Xerox rocks, flops floating operations per second, H L L high level language, H T M L hyper text text markup language, L A N local area network, L D U liquid display unit, L I S P list processing, M I C R magnetic ink character reader, M I P S millions of instructions per second, M O P S millions of operations per second, O M R optical mark reader, P C O D O S personal computer disk operating system, P ROM programmable read only memory, RAM random access memory, ROM read only memory, R P G report program generator generator, V D U visual display unit, V L S I very large scale integration, WAN wide area network, W W W W W W तीन बार है, वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये आपकी कंप्यूटर की कहानी खत्म हो जाती है Lucent की। अब इसमें दो आपके चैप्टर कह लीजिए कि एक तरह से आप टॉपिक कह लीजिए। एक तो आपको बचता है खेल कूद से संबंधित और एक बचता है विविध से संबंधित, विभिन्न तरह की जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस उसमें शामिल रहेंगे। ठीक है, इन दो को भी हम लोग बहुत जल्दी ही कवर करने वाले हैं। ठीक है, आप लोग बिंदास एंजॉय करिए। कुछ और आपके सुझाव हों तो आप भी बताते रहिए।